Hi everyone, welcome back to my channel. I am Ruby Kapoor and channel का नाम है the blush tales. जी हाँ, मैं अपना प्रॉमिस भूली नहीं हूँ। मैंने आप लोगों को प्रॉमिस किया था कि मैं आप लोगों के साथ अपनी स्किन केयर जर्नी शेयर करूँगी। उस दौरान मेरी स्किन में जितने Acne थे, मैंने क्या-क्या प्रोडक्ट्स यूज़ किए और कैसे मेरी स्किन थोड़ी बेटर हो पाई है, मैं आप लोगों के साथ सब कुछ इस इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो please consider subscribing to my channel और मेरी इस छोटी सी फैमिली का हिस्सा ज़रूर बनिए। और अगर आप ऑलरेडी सब्सक्राइब कर चुके हैं then you already know you are a sweetheart. Products की इन्फॉर्मेशन और मेडिसिन की इन्फॉर्मेशन देने से पहले मैं आप लोगों को एक छोटी सी एडवाइस देना चाहती हूँ कि अगर आप इस पाथ पे चल पड़े हैं कि आपको ट्रीटमेंट करना है, see I am not any doctor, मैं सिर्फ अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रही हूँ आपके साथ। मैं आपके साथ वो प्रोडक्ट शेयर कर रही हूँ जो मुझे मेरे डॉक्टर ने बताए थे। ऑफकोर्स मैं मेडिसिन के नाम डिस्क्लोज यहाँ पे नहीं करूँगी क्योंकि I would suggest you कि अगर आप कुछ खा रहे हो, आप कुछ मेडिसिन ले रहे हो तो वो आप डॉक्टर के कंसल्टेशन के बिना नहीं लीजिए। लेकिन हाँ, फेस वॉश और Creams वगैरह जो आपने यूज़ करने हैं वो आप यूज़ कर ही सकते हो। और येस, बिल्कुल डिप्रेस नहीं होना है, बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर कुछ ख़राब हो भी गया है, कुछ ख़राब दिख रहा है तो वो ठीक हो जाएगा। आज नहीं होगा तो कल हो जाएगा, कल नहीं होगा तो परसों हो जाएगा। This thing takes time. मेरे को अराउंड चार से पाँच महीने लग गए हैं मेरी नॉर्मल स्किन पे वापस आने के लिए। वो एक फेस था जिससे मैंने बहुत कुछ सीखा और आज मैं आप लोगों के साथ वो शेयर कर रही हूँ। जिस टाइम पे आपके एक्टिव Acne हैं, अगर सपोज आज आपके एक्टिव Acne हैं तो कुछ प्रिकॉशंस हैं जो आपको लेनी चाहिए। लाइक अगर आप अपना फेस टच कर रहे हो, वैसे तो आप अवॉइड, आप अपना फेस अवॉइड करो कि आप टच करो, लेकिन आप अगर क्रीम लगा रहे हो या कुछ कर रहे हो तो पहले आप थॉरली अपने हाथ अच्छे से धो, फिर उस पर क्रीम अप्लाई करके आप अपने फेस पे लगा सकते हो। और स्क्रैच नहीं करना पिंपल को या पील नहीं करना। Creams लगाने पे क्या होता है, कई बार आपकी स्किन पील होगी। जो ये Creams मैं आपको बताने वाली हूँ, इसके कुछ इफेक्ट्स हैं कि आपको जैसे रेडनेस आ सकती है या आपकी स्किन पील हो, हो सकती है थोड़ी सी, there can be dryness also. तो उस टाइम पे आप ऐसे करके अपने पिंपल्स को प्रिक नहीं करना। अगर आपने ये कर दिया तो आपका वहाँ पर परमानेंट Acne निशान पड़ेगा। तो अवॉइड टचिंग your face, अपने हाथ अच्छे से धो और अननेसेसरी सन एक्सपोजर बिल्कुल अवॉइड करो। लेकिन कई बार होता है हमें बाहर जाना ही पड़ता है तो आप सनस्क्रीन लगा के बाहर जाइए। अपनी डाइट में अगर हम थोड़ा सा चेंजेस लाते हैं तो उसका इफेक्ट हमारी स्किन पे बहुत जल्दी दिखने लगता है। Have more of green vegetables and water पियो अच्छे से और शुगर uh, और ऑयल को कम कर दो। मैंने ये दो चीज़ों पे फोकस किया था, मैंने ऑयल और शुगर थोड़ा सा कम कर दिया था और ग्रीन वेजिटेबल्स तो I love, वो तो मैं बहुत ही खाती हूँ। तो let's start with the product. मैं आपको बताऊंगी कौन सी कौन सी Creams मैंने अप्लाई की थी। तो बेसिकली मेरे डॉक्टर ने चार चीज़ तो बेसिकली मेरे डॉक्टर ने पांच चीज़ें मुझे रिकमेंड की थी। फर्स्ट चीज़ वॉज सैलिसिलिक एसिड पील, जिसके बारे में मैं डिटेल में आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ मेरी वो Acne वाली वीडियो में। अगर आपने नहीं देखी आप उसको यहाँ पर मैं लिंक कर रही हूँ, आप उसको देख सकते हो। और next was the cleanser. So cleanser भी मुझे सैलिसिलिक एसिड Cleanser ही रिकमेंड किया था, और which was this one, Saslic DS. So this is a cleanser which contains 2% salicylic acid, and another cleanser which also I have used is this Minimalist, uh, is this cleanser by Minimalist. This also contains 2% salicylic acid. Salicylic acid क्या है? Salicylic acid belongs to the family of BHAs, beta hydroxy acid uh, family of acids, और इसका सबसे बड़ा काम होता है एक्सफोलिएशन। जो हमारी स्किन की टॉप लेयर होती है, सैलिसिलिक एसिड उसको क्लियर करने में हेल्प करता है, डेड स्किन सेल्स को निकाल देता है और पोर्स हमारे क्लियर रहते हैं। सी, Acne आने का मेन रीज़न होता है जब हमारे पोर्स क्लॉग हो जाते हैं। अब वो कैसे होते हैं? uh, हमारी स्किन हर समय हमारी स्किन में कुछ ऑयल ग्लैंड्स होते हैं जो कि सीबम सिक्रीट करते हैं। सीबम होता है ऑयल। जब वो ऑयल एक्सेसिवली सिक्रीट होता है तो गंदगी उसमें जमती रहती है, जमती रहती है, हमारे पोर्स ब्लॉक हो जाते हैं, हमारे पोर्स एकदम क्लॉग हो जाते हैं, जिससे Acne रिजल्ट होता है। तो वो डर्ट किसी ना किसी फॉर्म में तो बाहर आएगी ना, तो वो जो डर्ट होती है that is your Acne. तो डॉक्टर ने मुझे सैलिसिलिक एसिड पील्स रिकमेंड किए थे, जो कि मैं वंस इन अ वीक ले, लेती थी पहले। पहले ऐसा कहा गया था मुझे डॉक्टर से कि सिक्स टू एट वीक्स लगेंगे, जो हम वंस इन अ वीक लिया करेंगे, लेकिन थ्री टू फोर वीक्स के बाद ही मेरा बहुत अच्छा रिजल्ट आ गया। और मुझे डॉक्टर ने बस कहा कि मेंटेनेंस के लिए आप सिर्फ वंस इन अ मंथ आया करो, और मैं आज भी जाती हूँ once in a month doctor के पास फॉर सैलिसिलिक पील्स, क्योंकि ये अंदर से एक्सफोलिएट कर देता है, तो मुझे फेशियल्स और क्लीनअप्स की कोई ज़रूरत नहीं है। और इस समय मैंने अपने फेस पे कोई मेकअप भी नहीं लगाया हुआ, क्योंकि I wanted to show you the real skin, कि क्योंकि हम स्किन केयर की बात कर रहे हैं, क्योंकि हम Acne की बात कर रहे हैं, तो मैं मैंने ये सोचा कि आज के वीडियो में मैं कोई मेकअप नहीं लगाऊंगी। This is my real skin, I am just applied a moisturiser after my bath. तो ये जो दो क्लेंजर्स डॉक्टर ने मुझे रेकमेंड किए थे, ये मुझे वंस ट्वाइस अ डे मुझे यूज़ करना था, मॉर्निंग एंड नाइट। ये मेरा एम्प्टी है, ये मैं ऑलरेडी यूज़ कर चुकी हूँ, and this is the current face wash that I am using right now. और ये मुझे बहुत ही बेटर लग रहा है, क्योंकि इससे मुझे लग रहा है मेरी स्किन बहुत स्मूथ भी लगती है, कुछ टेक्सचर्ड स्किन नहीं लगती। टेक्सचर्ड स्किन मीन्स आप जब ऐसे करते हो तो आपको स्मूथ लगती है, रफ नहीं लगती। तो this one is highly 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 recommended अगर आपकी ऑयली Acne प्रोन स्किन है तो। अगर आपकी ऑयली है स्किन है तो ये सीबम प्रोडक्शन को एक्सेस सीबम प्रोडक्शन भी रोकेगा और जिससे आपके Acne नहीं आएँगे। क्लेंजर्स के साथ साथ डॉक्टर ने मुझे uh, कुछ creams भी अप्लाई करने को दी थी, तो उसमें से एक क्रीम है ये Erytop N. So this contains clindamycin and nicotinamide gel. Basically ये क्रीम क्या करती है, ये क्रीम आपके एक्सेस सीबम प्रोडक्शन को कंट्रोल कर रही है। तो सारी कहानी घूम फिर के वहीं आ रही है, हमें अपना ऑयल प्रोडक्शन कंट्रोल करना है। ऑयल प्रोडक्शन कंट्रोल नहीं होगा तो क्या होगा, आपके पोर्स क्लॉग हो जाएँगे, पोर्स क्लॉग होंगे तो डर्ट एक्यूमुलेट होगी जिससे हमारे Acne आ जाएँगे। और वन थिंग मोर, ये क्रीम माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की ग्रोथ को भी स्टॉप करती है। Acne किससे होता है? Acne बैक्टीरिया स्टेफिलोकोकाई से होता है, तो ये क्रीम लगाने से वो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की ग्रोथ भी रुक जाती है। तो this was the cream जो कि डॉक्टर ने मुझे रिकमेंड की थी और ये मुझे मॉर्निंग में अप्लाई करनी होती थी। डॉक्टर आस्क्ड मी कि बस इसको एक ड्रॉप अपनी फिंगर पे लेके, अपने हाथ ऑब्वियसली वॉश करिए, एक ड्रॉप इसको अपने फिंगर पे लेकर जहाँ जहाँ आपके Acne है बस आपको स्पॉट ट्रीटमेंट करना है। आपको ऑल ओवर the face इसको नहीं लगाना, सिर्फ अपने ऑन the spot जहाँ पर आपके Acne है वहीं यूज़ करना होता है। तो एरिटॉप एन के साथ मैं एक और क्रीम अप्लाई कर रही थी, ये मुझे रात में अप्लाई करनी होती थी और ये क्रीम है Sebonac gel. Again this is a salicylic acid gel जो कि एक्सेस सीबम प्रोडक्शन को रोकेगा और uh, आपके Acne नहीं आएँगे। तो ऑल एंड ऑल मुझे ये चार प्रोडक्ट्स अप्लाई करने को दिए थे, बेसिकली तीन, नॉट चार। ये तो आप टू परसेंट सैलिसिलिक Cleanser कोई भी ले सकते हो। तो मुझे two percent salicylic cleanser Saslic D S ये अप्लाई करने को दिया था, जो कि मेरे को twice a day morning and night में यूज़ करना था। और उसके बाद एरिटॉप एन जो कि मैं मॉर्निंग में यूज़ करती थी और सेबोनैक जेल जो कि मैं नाइट में यूज़ करती थी। Both of these creams had to be applied on the spots and not all over the face. और इनके साथ salicylic acid peels. So this brings me to end this video over here. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर करिए और सब्सक्राइब ज़रूर करिए इस चैनल को, थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है। मेरी कोशिश यही थी कि मैं आप लोगों के साथ अपना स्किन केयर जर्नी शेयर करूँ, सो that अगर आप लोग भी इस फेज से गुजर रहे हो तो ये प्रोडक्ट से आपको फ़र्क पड़ेगा। सब्र का फल मीठा होता है, don't forget that. Bye.